नमस्कार, स्वागत है सुपर सेवन 2022 मकर राशि मकर लग्न। कुछ लोग पूछ रहे हैं कि लग्न और राशि से क्या देखा जाए, दोनों तरफ से देखिए। लग्न आपका तन है, आपका शरीर है, राशि आपका मन है, आपका भाव है, आपका गोचर है। तो दोनों तरफ से मैच किया करिए, दोनों तरफ से देखा करिए, भले ही जीरो डिग्री का हो, भले ही दस डिग्री का हो, भले ही बीस का हो, भले ही तीस का हो, कुछ नहीं। अगर आपका लग्न और राशि मकर है तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। जनवरी से लेकर दिसंबर तक, शिक्षा से लेकर के स्वास्थ्य तक कैसा बीतने वाला है 2022, इसकी जानकारी सम्यक तरीके से, शुभ तरीके से लेकर के उपस्थित हूं और एक सॉलिड उपाय भी बात करेंगे हम। लेकिन जानकारियां दे दें हम आपको कि 30 दिसंबर तक आप अभी हमसे ग़ाज़ियाबाद मुलाकात कर सकते हैं। 5-6 जनवरी को लखनऊ और उसके बाद पटना, कलकत्ता, रांची, जमशेदपुर, राउरकेला, बनारस और कानपुर, 8 शहर 15 दिन का दौरा हमारा आरंभ होगा 5 जनवरी से। विलंब मत करिएगा। जो नंबर आपके सामने फ्लैश हो रहे हैं, किसी भी नंबर पर कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं आप। आपके पास समय है, आप जरूर मुलाकात करने का प्रयास करिएगा। बढ़ते हैं आगे, बात करेंगे आज के खास मकर राशि मकर लग्न वालों के लिए पूरा वर्ष संपूर्ण भविष्यवाणी 2022 कैसा बीतने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं आपकी शिक्षा के लिए। पढ़ाई में जनवरी और फरवरी ये दो महीना बहुत अच्छा नहीं है। पंचम भाव से अष्टम, पंचम में आपके पड़ते हैं वृषभ राशि और वहां से अष्टम धनु राशि, तो वहां बैठे रहेंगे सूर्यदेव, थोड़ा सा नुकसान करेंगे। जनवरी महीना शिक्षा के लिए कष्टदायक है। फरवरी आपके लिए बेहतर होगा। फरवरी में कुछ अच्छे निर्णय लिए जा सकते हैं। फरवरी महीने में कुछ बड़े फैसले होंगे। शिक्षा को लेकर के आप सावधानी बरतने के साथ साथ कदम भी बढ़ा देंगे। मार्च टफ रहेगा। अप्रैल मई में रिजल्ट बहुत अच्छे आएंगे। कोई एग्जाम दिया होगा, बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। जून जुलाई तकलीफ देगा। व्यक्तिगत मसलों के कारण पढ़ाई में कम मन लगेगा। लेकिन अगस्त महीना अद्भुत सौगात ले आएगा। ग्रहीय स्थिति आपके पूर्णतया पक्ष में दिखाई देती है। सितंबर अक्टूबर कहीं यात्रा पर जा करके और कोई कोर्स नया कर सकते हैं आप। एजुकेशन लोन, विदेश जाना सितंबर अक्टूबर बेस्ट होगा। नवंबर महीने में मानसिक तनाव है, पारिवारिक स्थिति ठीक नहीं रहेगी, जिसके कारण शिक्षा प्रभावित होगी। दिसंबर आपके लिए बहुत अनुकूल रहेगा, किसी तरह की समस्या नहीं है। इस महीने में पढ़ाई अच्छी खासी दिखाई देती है। व्यापार, मकर राशि मकर लग्न 2022, बिजनेस की स्थिति बहुत अच्छी होगी। व्यापारिक दृष्टिकोण से आपका सब कुछ बेहतरीन जाएगा।
सब कुछ बहुत बेहतरीन जाएगा, किसी तरह की समस्या नहीं आएगी, सकारात्मकता फैलती जाएगी। जनवरी से मार्च अनोखा है, कुछ बड़ा, बहुत बड़ा, उससे भी बड़ा और नया होगा। अप्रैल टफ है, लोन आदि लेना पड़ सकता है, पैसे कहीं फंसेंगे। मई जून रिस्क लेना भारी पड़ेगा, पार्टनरशिप टूट सकती है। जुलाई अगस्त कुछ बड़ा होगा, विदेश से व्यापार की संभावना है। सितंबर और अक्टूबर महीने में कोई दोस्त धोखा देगा, पैसा आपका फंसेगा या मरेगा, कुछ कानूनी अड़चनों में भी फंस सकता है आपका व्यापार। नवंबर महीने में धनदायक की स्थिति रहेगी। नवंबर किसी तरह की दिक्कत में नहीं दिखाई देता है, कुछ बड़ा और अच्छा सकारात्मक होगा। और दिसंबर महीने में धन की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी, किसी तरह की समस्या नहीं रहेगी। आप एक कुशल व्यापारी के रूप में खुद को स्टैब्लिश कर लेंगे। प्राइवेट सेक्टर, यहाँ मामला आपके हाथ से बाहर जा रहा है, चीज़ें बिगड़ सकती हैं, नौकरी छूट सकती है दिसंबर के लास्ट से जनवरी और फरवरी महीने में। बहुत ज़्यादा एग्रेशन ठीक नहीं है, आप कुछ लोगों की टारगेट पे हैं। अब ये आपको ध्यान देना है कि कैसे उस लक्ष्य से बाहर निकले, सावधानी बरतने की आवश्यकता है। मार्च महीना फिर भी थोड़ा बहुत ठीक ठाक दिखाई देता है। अप्रैल में प्राइवेट सेक्टर वालों को नौकरी से हाथ धोना पड़ सकता है, सतर्कता अनिवार्य है। हमने आगाह किया है, डराया नहीं है, बचाव की प्रयास में आपको लगना पड़ेगा। मई और जून महीने में नई नौकरी की संभावना 70% से 80% है। आप प्रयास करिए, किसी महिला मित्र का सहयोग ले सकते हैं। जून जुलाई यहाँ टफ सिचुएशन रहेगा, एक्सेस एक्सपेंडिचर्स दिखाई देते हैं। नौकरी से आपको कर्ज या उधार लेना पड़ सकता है, एडवांस सैलरी लेने की नौबत आएगी। जुलाई महीने में यात्रा में कुछ नुकसान की संभावना है, अवॉइड करिएगा। अगस्त सितंबर बेहतर रहेगा, किसी तरह की रुकावट दिक्कत नहीं आएगी। अक्टूबर नवंबर विशेष लाभ होगा, बड़ा परिवर्तन है, सकारात्मक चेंज है, बॉस चेंज हो सकता है और वाहन का सुख दिखाई देता है। दिसंबर महीना कोशिश करके विदेश जाने का प्रयास सफलता के साथ दिखाई पड़ रहा है। सरकारी क्षेत्र मकर लग्न मकर राशि जनवरी बेहतर रहेगा, यहां प्रमोशन की स्थिति बनती है। फरवरी महीने में बॉस के साथ कुछ विवाद 15 से 18 के बीच में संभव है।
मार्च महीने में बड़ा परिवर्तन है, वाहन का सुख है, सकारात्मक परिवर्तन है, ट्रांसफर संभव है। अप्रैल महीना थोड़ा सा टफ रहेगा, सोच समझकर फैसला लेना होगा, यहाँ मुश्किलें आ सकती हैं। मई जून बेहतर रहेगा, कहीं डेपुटेशन पे भेजे जा सकते हैं, डिपार्टमेंटल परिवर्तन की संभावना दिखाई देती है। जून जुलाई में सकारात्मक रहेगा, बॉस प्रसन्न रहेंगे, आप पर कुछ एक्स्ट्रा वर्कलोड रहेगा जिसका लाभ आपको खुलकर मिलेगा, किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। सकारात्मकता आपके कदम चूम रही है, हर लिहाज से शुभ रहेगा सब कुछ। सितंबर अक्टूबर थोड़ा सा टफ रहेगा, सोच समझकर फैसला लीजिएगा। हो सकता है कि कुछ उकसा करके आपके हाथ से नौकरी जैसे छीनी जाए। षड्यंत्र गुप्त रहेंगे तो समझ नहीं पाएंगे आप। सरकारी क्षेत्र में है, बहुत सतर्कता रहने की, सतर्क रहने की आवश्यकता है। नवंबर और दिसंबर महीने में कहीं यात्रा पर भेजे जा सकते हैं, इनकार करेंगे तो मुश्किल होगी। स्वास्थ्य थोड़ा सा हालांकि इस महीने में खराब रहेगा, लेकिन काम आपका प्रभावित नहीं होगा। वर्कलोड रहेगा, वर्क प्रेशर रहेगा और आप उसको अच्छे से टैकल और हैंडल कर सकते हैं। दाम्पत्य जीवन, मकर लग्न मकर राशि 2022 संपूर्ण भविष्यवाणी। मैरिड लाइफ के लिए समय बहुत नेष्ट है, सकारात्मक है, शुभ है। जनवरी फरवरी अनोखा, हर प्रकार की सकारात्मक ऊर्जा, पति पत्नी के बीच स्नेह, एक दूसरे को सपोर्ट, और यही आपके लिए सबसे बड़ा सौगात है। मार्च महीना थोड़ा बहुत उठापटक दिखाई दे रहा है, बच्चों को लेकर के तनाव हो सकता है, कुछ मुश्किलें आपको उलझाएंगी, सोच समझकर फैसला लीजिएगा। अचानक से कुछ दिक्कतें बढ़ रही हैं। अप्रैल और मई महीना बहुत सकारात्मक है, मैरिड लाइफ बहुत हैप्पी रहेगी, घूमने टहलने का कार्यक्रम बनेगा, होली का फेस्टिव सीजन रहेगा, अच्छे से आप इसको सेलिब्रेट करेंगे। मई और जून महीने में कुछ नकारात्मक ऊर्जा रहेगी, लेकिन आप इसको बैठ करके किसी बुजुर्ग के हस्तक्षेप से मैनेज कर लेंगे। जुलाई महीने में तनाव बढ़ रहा है, किसी बाहरी तत्व का हस्तक्षेप बढ़ेगा। आप लड़की हैं, आपकी राशि मकर है, सावधान हो जाइएगा, मैरिड लाइफ ठीक नहीं रहेगा। <clears throat> अगस्त बहुत अच्छा है, आप जो जुलाई में समझदारी दिखाई है उसका लाभ अगस्त दिखाई देगा। बच्चों का सुख मिल रहा है, अच्छे काम कदम बढ़ाएंगे, सब कुछ सकारात्मक रहेगा। सितंबर और अक्टूबर में तनाव बढ़ रहा है, पारिवारिक विघटन की स्थिति रहेगी, बड़ा अप डाउन रहेगा पूरा अक्टूबर सितंबर ऐसे ही जाएगा लगभग।
तो यहाँ एग्रेशन पर काबू रखना है, वाणी पर और गुस्से पर पूरी तरह से। नवंबर दिसंबर मैरिड लाइफ अच्छी रहेगी, बच्चे का सुख मिलेगा, पुरानी समस्याओं का हल निकलेगा, कोई मित्र मददगार साबित होगा, घूमने टहलने के खूब सारे कार्यक्रम बनेंगे और बहुत हैप्पी और स्मूथ मैरिड लाइफ रहेगी। लव लाइफ makar rashi 2022 संपूर्ण भविष्यवाणी जनवरी टफ सिचुएशन है, विच्छेदन स्थिति की आती है, सतर्क रहें, सोच समझकर फैसला लीजिए। फरवरी महीने में कोई नया प्रपोजल है। मार्च और अप्रैल रिश्ते को निभाने में और संभालने में थोड़ा सा कठिनाइयों का दौर रहेगा। मई जून सकारात्मक है, किसी तरह की समस्या नहीं आएगी, परिस्थितियां आपके पक्ष में हैं और उसका आपको लाभ मिलेगा। जुलाई अगस्त में कुछ उलझन बढ़ सकती है, अचानक से तनाव बढ़ सकता है। जुलाई अगस्त आपके लिए सकारात्मक नहीं है। सितंबर अक्टूबर बहुत अच्छा रहेगा, हर प्रकार से शुभता रहेगी, किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। नवंबर दिसंबर अद्भुत है, अनोखा है, नए प्रपोजल्स हैं, शादी की चर्चा है और शादी हो भी सकती है 2023 में। नवंबर दिसंबर बेहतरीन बीतेगा, बीच में थोड़ा सा उठापटक था लेकिन वो भी आप हैंडल कर लेंगे, मैनेज कर लेंगे। स्वास्थ्य के बारे में बात करें तो 2022 हड्डियों से बहुत परेशान करने वाला है और अगर आप शुगर किडनी के पेशेंट हैं तो आपको एक्स्ट्रा केयर की आवश्यकता है। किसी प्रकार की सर्जरी के लिए विचार कर रहे थे तो फरवरी, जुलाई और नवंबर महीना आपके लिए अनुकूल रहेगा। यात्रा के दौरान चोट चपेट मार्च, अगस्त और नवंबर, मार्च, अगस्त, नवंबर यात्रा के दौरान सतर्क रहने की आवश्यकता है, चोट चपेट की संभावना बनती है। उपाय क्या करें मकर लग्न मकर राशि वाले 2022 को बेहतर करने के लिए? काले धागे में तीन गांठ लगाकर अपनी उल्टी कलाई में बांध लीजिएगा पूरे वर्ष। दिसंबर 2022 में इसे खोल करके पीपल के नीचे रख दीजिएगा। हमारी शुभकामनाएं आप सबके साथ हैं। नो नॉनवेज, नो पत्थर, बस ये दो चीज़ों पर अगर कंसंट्रेट करते हैं तो बहुत सारे दोष स्वतः समाप्त हो जाएंगे। मित्रों, नूतन वर्ष मंगल यज्ञ भी हम करवा रहे हैं ग़ाज़ियाबाद में 30, 31 दिसंबर और 1 जनवरी को। साल को शुभ करने के लिए यह भी एक बहुत अच्छा अवसर है। पूरे परिवार की शुभता की गारंटी के साथ इसका लाभ लें। आप अपॉइंटमेंट ले लें, रजिस्ट्रेशन करवा लें, नंबर आपके सामने चल ही रहा है। अनुमति दीजिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिए। नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे।